सभी मित्रों को Kumar Rajesh का नमस्कार। साथियों, आज मैं आपको कुछ ऐसी पुरातात्विक खोजों के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिन्होंने वैज्ञानिकों को हैरान कर रखा है। संसार में हर साल बहुत सारी पुरातात्विक खोजें की जाती हैं, जिनसे भूतकाल के बारे में जानकारियाँ प्राप्त हो जाती हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसी ऐसी चीज़ें मिल जाती हैं, जिनका रहस्य वैज्ञानिक भी नहीं सुलझा पाते हैं। इन खोजों से हमें हमारे पिछले समय के बारे में काफ़ी जानकारियाँ मिल जाती हैं। लेकिन कुछ ऐसी विचित्र चीज़ें मिल जाती हैं जिनसे वैज्ञानिक भी चक्कर में पड़ जाते हैं। मैं आपको आज ऐसी ही कुछ खोजों के बारे में बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ एक ऐसे हथौड़े के बारे में जो कि शुद्ध लोहे का बना हुआ है और करोड़ों साल पुराना है। इस हथौड़े के मिलने से वैज्ञानिक चक्कर में पड़ गए थे। जब अमेरिका में सन 1934 में 140 मिलियन साल पुराना हथौड़ा मिला, यानी कि 14 करोड़ साल पुराना हथौड़ा। जब वैज्ञानिकों ने प्रयोगशाला में अध्ययन किया तो वो दो कारणों से हैरान रह गए। पहला तो हथौड़े में लगा हुआ लकड़ी का हैंडल अंदर से कोयला बन चुका था, यानी कि वो कई मिलियन साल पुराना हथौड़ा था। और दूसरी हैरान कर देने वाली बात थी, लोहे का एकदम शुद्ध होना। इतना शुद्ध लोहा धरती की किसी भी खदान से आज तक नहीं निकला है। लोहे की शुद्धता का अंदाज़ा इस बात से पता चलता है कि 1934 में उसे चट्टान से निकालते समय खरोच लगी थी, लेकिन आज भी उस पर जंग लगने के कोई लक्षण नहीं है। वैज्ञानिक इस हथौड़े का अनुमानित समय 145 से 60 मिलियन साल पूर्व मानते हैं, यानी कि यह हथौड़ा लगभग 14 करोड़ से 6 करोड़ साल पुराना है। जबकि विज्ञान की माने तो मानव जाति ने दस हज़ार साल पहले से ही औज़ार बनाना सीखा है। तब इस हथौड़े का इतना पुराना होना वैज्ञानिकों को चक्कर में डालने वाली बात तो है ही। अब मैं ऐसी ही दूसरी बात आपको बताता हूँ। वैज्ञानिकों को चक्कर में डालने के लिए सहारा रेगिस्तान में पत्थरों से बना खगोलीय ढांचा काफ़ी है। सहारा के सुदूर रेगिस्तान में स्थित पत्थरों का ये ढांचा दुनिया के सबसे बड़े रहस्यों में से एक है। सन 1973 में पुरातत्व शास्त्री पहली बार यहाँ पहुँचे थे। सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में प्रोफेसर फ्रेड वैंडोर्फ की टीम ने पत्थरों के इस स्ट्रक्चर का अध्ययन किया तो पता चला कि यह करीब 6000 साल ईसा पूर्व में बनाया गया है। नाप्टा प्लाया में मिले पत्थर के स्ट्रक्चर पर रिसर्च करने से पता चला कि ये खगोल शास्त्र और ज्योतिष शास्त्र से संबंधित हैं। सवाल ये उठता है कि इतने हज़ार साल पहले लोगों ने इतना विकास कैसे कर लिया था? तब इनका इस्तेमाल किस तरह से किया जाता होगा, यह भी एक रहस्य की बात है, क्योंकि इनका ढांचा खगोल शास्त्र और ज्योतिष से एकदम पूरी तरह से संबंध रखता है। ऐसे ही वैज्ञानिकों को चीनी मोज़ेक लाइंस ने भी भ्रमित किया हुआ है।
आप वीडियो में जो तस्वीर देख रहे हैं, यह उन लकीरों की है जो चीन में मानसू शेंग रेगिस्तान के बीचों बीच प्राप्त हुई थी और इन्हें चीनी मोज़ेक लाइंस का नाम दिया गया। इन्हें मोगाओ गुफा के आसपास बनाया गया था। चौंकाने वाली बात यह है कि पत्थरों के ऊबड़ खाबड़ होने के बाद भी यह लकीरें एकदम सटीक और सीधी हैं। इसी तरह वैज्ञानिकों को एक पत्थर की गुड़िया ने भी हैरान किया हुआ है। सन 1890 में इदाहो के नामपा में अचानक वैज्ञानिकों का रुझान बढ़ गया। वजह थी खुदाई के दौरान मिली हुई एक पत्थर की गुड़िया। इसे मानव हाथों द्वारा निर्मित किया गया है। पत्थर की ये गुड़िया 320 फीट की गहराई में खुदाई के दौरान मिली थी। इसे देखकर तब अंदाज़ा लगाया गया कि दुनिया में मानव जाति के अस्तित्व में आने के बाद शायद इस गुड़िया को बनाया गया होगा। लेकिन पर्दे के पीछे की सच्चाई अभी भी अबूझ रहस्य बनी हुई है, क्योंकि इस गुड़िया के ऊपर जब अध्ययन किया गया तो इसकी उम्र करोड़ों वर्ष पुरानी है। इस तरह यह गुड़िया मानव के धरती पर अस्तित्व पर सवाल उठाती है। इसी तरह 300 मिलियन साल पुराना लोहे का पेंच भी वैज्ञानिकों को हैरान करता है। सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में रूसी वैज्ञानिक दक्षिण पश्चिम मॉस्को से करीब 300 किलोमीटर दूर एक उल्का के अवशेष की जाँच कर रहे थे। इसी दौरान उन्हें एक पत्थर का टुकड़ा मिला, जिसमें लोहे का पेंच लगा हुआ था। भूवैज्ञानिकों के अनुसार यह पत्थर 300 मिलियन साल पुराना है, यानी कि 30 करोड़ साल पुराना। तब तक ना तो कोई प्रबुद्ध प्रजाति हुआ करती थी और ना ही धरती पर डायनासोर हुआ करता था। लेकिन पत्थर के बीच लोहे का पेंच स्पष्ट दिखाई पड़ता है। इसकी लंबाई एक सेंटीमीटर है और व्यास तीन मिलीमीटर है। लेकिन जब धरती पर इतने समय पहले कोई प्रजाति मौजूद ही नहीं थी तो यह पेंच वास्तव में वैज्ञानिकों के लिए हैरानी का कारण तो बनना ही था। इसी तरह एक प्राचीन पेंटिंग है। इस पेंटिंग में रॉकेट नुमा जहाज़ जैसा कुछ दिखाई देता है। यह पेंटिंग ईसा से पाँच हज़ार साल पुरानी है। खोजकर्ताओं के मन में यह सवाल अभी भी बना हुआ है कि क्या प्राचीन काल में इस तरह का कोई विमान था? अगर नहीं था तो क्या यह उस समय के किसी व्यक्ति की कल्पना मात्र है? लेकिन अगर उस समय कोई विमान मौजूद नहीं था तो उसकी कल्पना कैसे की गई होगी? वैज्ञानिक सोच में पड़े हुए हैं, क्या उस समय विज्ञान इतना उन्नत रहा होगा? इसी तरह डेथ वैली कैलिफ़ोर्निया के खिसकते पत्थर भी वैज्ञानिकों को चक्कर में डाल देते हैं। कैलिफ़ोर्निया की डेथ वैली में कुछ पत्थरों का खुद ब खुद खिसकना nasa के लिए भी अबूझ पहेली बनी हुई है।
रेस ट्रैक प्लाया 2.5 मील उत्तर से दक्षिण और 1.25 मील पूरब से पश्चिम तक बिल्कुल सपाट है, लेकिन यहाँ बिखरे पत्थर खुद ब खुद खिसकते रहते हैं। यहाँ ऐसे 150 से भी ज़्यादा पत्थर हैं। हालाँकि किसी ने उन्हें अपनी आँखों से खिसकते हुए आज तक नहीं देखा। सर्दियों में ये पत्थर करीब 250 मीटर से ज़्यादा दूर तक खिसक जाते हैं। 1972 में इस रहस्य को सुलझाने के लिए वैज्ञानिकों ने एक टीम बनाई। टीम ने पत्थरों के एक ग्रुप का नामकरण कर उस पर सात साल अध्ययन किया। कैरिन नाम का लगभग 317 किलोग्राम का पत्थर अध्ययन के दौरान जरा भी नहीं हिला। लेकिन जब वैज्ञानिक कुछ साल बाद वहाँ वापस लौटे तो उन्होंने उसी कैरिन पत्थर को एक किलोमीटर दूर पाया। कुछ वैज्ञानिकों ने सोचा कि तेज रफ्तार से चलने वाली हवाओं के कारण शायद ऐसा होता होगा, लेकिन यह संभव नहीं लगता। आज तक ये खिसकते पत्थर वैज्ञानिकों के लिए एक अनसुलझी पहेली हैं। इसी तरह मैक्सिको के पिरामिड द पावर भी वैज्ञानिकों के लिए एक अनबूझ पहेली हैं। इस प्राचीन मैक्सिकन शहर की दीवारें अभ्रक की बड़ी चादरों से बनी हैं। अभ्रक खदान के निकटतम जगह की बात करें तो वह ब्राज़ील में है, लेकिन यह खदान शहर से हज़ारों मील की दूरी पर है। अभ्रक का इस्तेमाल प्रौद्योगिकी व ऊर्जा उत्पादन में किया जाता है। ऐसे में सवाल उठता है कि इन इमारतों को बनाने के लिए बिल्डर ने अभ्रक जैसे खनिज का इस्तेमाल क्यों किया होगा? क्या उस समय आर्किटेक्ट शहर में बिजली के लिए स्रोत का दोहन कर रहे थे? अभ्रक जैसे खनिज का इस्तेमाल उस समय किया जाना वैज्ञानिकों को चक्कर में डाल देता है। इसी तरह आयरलैंड का विशाल जीवाश्म भी वैज्ञानिकों को हैरत में डाल देता है। इसकी खोज आयरलैंड के अंतरिम में खुदाई के दौरान हुई थी। इस विशाल आयरिश जीवाश्म की लंबाई 12 फीट से ज़्यादा है। इसकी तस्वीर the British Strand magazine of December 1895 में छपी थी। मैगजीन के मुताबिक जीवाश्म की लंबाई 12 फीट 2 इंच है, सीने की परिधि 6 फीट 6 इंच है, बाजुओं की लंबाई 4 फीट 6 इंच है और इसके अलावा दाएँ पैर में छह उंगलियाँ हैं। यूकेटिन खाड़ी क्यूबा के पिरामिड ऑफ़ अटलांटिस भी वैज्ञानिकों के लिए पहेली हैं। क्यूबा के निकट तथाकथित यूकेटन खाड़ी में वैज्ञानिकों द्वारा मेगालिथ के खंडहर के रहस्य का पता लगाने का सिलसिला अभी भी जारी है। इस खोज में वो तटीय क्षेत्र का मीलों लंबा सफ़र तय कर चुके हैं। जिन अमेरिकी पुरातत्वविदों ने इस जगह की खोज की, उन्होंने फ़ौरन एक घोषणा करके कहा कि उन्होंने अटलांटिस को ढूंढ लिया है। आजकल ये स्कूबा ड्राइवर्स के लिए पसंदीदा जगहों में से एक है। पहले अटलांटिस को सिर्फ़ किस्से कहानियों या पौराणिक कथाओं की चीज़ समझा जाता था, लेकिन अब यह अटलांटिस वैज्ञानिकों को चक्कर में डालने का कारण बन गया है।
पुरातत्व विभाग का मानना है कि उन्होंने अटलांटिस की खोज कर ली है, लेकिन आज भी इसके सीने में कई राज दफन हैं। इसी तरह नेवाडा अमेरिका में भीम का इंसानी जबड़ा मिलना भी वैज्ञानिकों को चक्कर में डाल गया। कहा जाता है कि नेवाडा में लाल बाल वाले 12 फीट लंबे इंसान सदियों पहले रहा करते थे। यह कहानी अमेरिकियों द्वारा एक गुफा में भीमकाय लोगों की हत्या से जुड़ी हुई है और लोग इस कहानी पर यकीन भी रखते हैं। सन 1911 में खुदाई के दौरान एक मानव जबड़ा मिला। यह इंसानी जबड़ा बहुत ही बड़ा है। तस्वीर में आप सामान्य जबड़े से इस जबड़े की तुलना देख सकते हैं। इसी तरह सन 1931 में दो मानव कंकाल भी मिले थे, जिनमें से एक की लंबाई आठ फीट और दूसरे की दस फीट थी। आखिर ये इंसान ही थे या कोई अलग प्रजाति थी, इस बात का अभी तक पता नहीं चला है। इसी तरह एक एल्यूमिनियम की कील ने भी वैज्ञानिकों को आश्चर्यचकित कर दिया। 1974 में ट्रांसल्वेनिया की मुर्स नदी में बीस हज़ार साल पुराने मैस्तदन की हड्डियों के साथ एक एल्यूमिनियम की कील मिली थी। इस कील पर ऑक्साइड की एक मिलीमीटर मोटी परत चढ़ी हुई थी। वैज्ञानिकों के अनुसार कील कम से कम 300-400 साल पुरानी है। गौरतलब है कि एल्यूमिनियम हमेशा अन्य धातुओं के साथ मिश्रित पाया जाता है, लेकिन 400 साल पुरानी ये कील विशुद्ध एल्यूमिनियम की बनी हुई है। वैज्ञानिकों के लिए पहेली है कि सन 1808 के पहले तक एल्यूमिनियम की तो खोज ही नहीं हुई थी। ऐसे में 400 साल पहले विशुद्ध एल्यूमिनियम कैसे आ गया? इसी तरह नेपाल से पाई गई लोलाडॉफ प्लेट भी वैज्ञानिकों को आश्चर्य में डाल देती हैं। नेपाल में 12,000 साल पहले पत्थर से बनी थालियों का चलन था। इन थालियों को देखकर यूएफओ की झलक दिखाई देती है। इन थालियों में एलियन नुमा आकृतियाँ भी बनी हुई हैं। तो साथियों, आज मैंने आपको तेरह ऐसी पुरातात्विक खोजों के बारे में बताया जिन्होंने वैज्ञानिकों को कर रखा है हैरान। प्रकृति की गोद में न जाने कितनी ऐसी चीज़ें दबी हुई हैं जो समय समय पर निकलकर इंसान को अचंभित कर देती हैं। खैर, इन्हीं खोजों के चलते हमें अपने भूतकाल का पता चलता है। पुरातात्विक खोजें जारी हैं और हमें निरंतर मनुष्य के इतिहास का पता चलता रहता है। विज्ञान हमेशा नई खोजें करता रहता है और अपने द्वारा बनाई गई धारणाओं को खुद ही गलत साबित करते रहता है। इसी तरह विज्ञान प्रगति कर रहा है और मनुष्य के इतिहास का सच जानने के लिए लगातार प्रयत्नशील है। तो साथियों, आपको यह जानकारी अवश्य अच्छी लगी होगी। इसी के साथ अपने मित्र Kumar Rajesh को विदा दीजिए। नमस्कार, सदा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।